हमारे इस चैनल Bhakti Dhaam को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें व घंटी के निशान का बटन दबाएं ताकि सभी नए वीडियो आप तक तुरंत पहुंचे, बिल्कुल मुफ्त।
महासती अनसुईया माँ की सुन लो गाथा, ध्यान लगाए कर्दम ऋषि की पुत्री लगती। माता देवहूति कहलाए, कपिल मुनि भाई हैं जिनके। अत्रि मुनि पति कहलाए, चित्रकूट में जो रहती थी। जिसकी शोभा न वर्णी जाए, अत्रि मुनि भीषण तप की ना। धरती अंबर दिए हिला, एक हजार वर्ष की ये तपस्या। तप की गर्मी सही न जा, तीनों लोक तृप्त हो गए। धरा पे वर्षा होने न पाए, अनसुईया करे पति की सेवा। सारे साधन रही जुटाए, सफल साधना होवे पति की। सफल साधना होवे पति की, प्रभु से अरज रही लगा। एक हजार वर्ष पूरे हो गए, धरती गगन रहे थर्राए। तोड़ी समाधि अत्रि मुनि ने, देख अनसुईया गई हर्षाए। पति से बोली आदेश दीजिए। सुन के अत्रि मुनि हर्षाए, बोले मुझको पानी पिला दो। कंठ प्यास से सूखा जाए, तेरी सेवा से मेरी तपस्या आज पुनन होने को आए। अनसुईया आदेश सुनी है, लिया कमंडल हाथ उठाए। कहीं नहीं पानी दिखता था, गगन से धरती तपती जाए। घना घोर जंगल में पहुंची, फिर भी पानी ना दिख पाए। धरा पे सारे प्राणी त्रस्त थे, धरा पे सारे प्राणी त्रस्त थे। सूझ रहा ना कोई उपाय, बिन पानी लिए मैं ना जाऊं। भले ही दूं मैं जान गवाए, पति ही मेरे परमेश्वर है। उनका आदेश न टाला जाए, इतना सोच के अनसुईया ने हाथ को ऊपर लिया उठाए। बोली यदि मैं पतिव्रता हूँ, शीघ्र ही गंगा धरा पे आए, यदि गंगा नहीं धरा पे आई, दूंगी अपनी जान गवाए। इतना सुन के गंगा दौड़ी, सती के चरण पकड़ मुस्काए। माँ गंगा अनसुईया से बोली, हे माता आदेश सुनाए। माँ अनसुईया गंगा से बोली, सुन लो गंगा ध्यान लगाए, मेरे पति बहुत प्यासे हैं। मेरे पति बहुत प्यासे हैं, शीघ्र ही दो तुम जल को बहाए। अभी अभी तप टूटा उनका, उनको कष्ट न होने पाए। अनसुईया की सुन के बातें माँ गंगा बोली मुस्कान, मैं निर्मल जल लेकर आई, अत्रि मुनि को देना पिलाए। मुनि यदि ये जल को पी ले, मेरा जीवन धन्य हो जाए। मुनिवर के ही तप के कारण प्रकृति ने जल नहीं बरसाए। मेघदेव भी अब आएंगे, धरा पे देंगे प्यास बुझाए। माँ गंगा की बातें सुन के अनसुईया माँ रही मुस्काए। पावन जल से भरी कमंडल लेकर पति के पास में आए। अत्रि मुनि जल पी कर बोले, अत्रि मुनि जल पी के बोले, गंगा जल मुझे दिया पिला, ये निर्मल जल कहाँ से लाई। अनसुईया दी बात बताए। अनसुईया अत्रि मुनि से बोली, बात को सुनिए ध्यान लगाए, आपके तप से धरती तप गई, कहीं भी पानी ना दिख पाए, फिर भी सारे प्राणी जीवित हैं, तप की महिमा न वर्णी जाए। अनसुईया की बातें सुनकर अत्रि मुनि रहे हर साय। काले बादल फिर घिर आए, मेघ रहे पानी बरसाए, हर्षित तीनों लोक हो गए। दर्शन करने नारद आए, दर्शन किया माँ अनसुईया का, बोले चरण में शीश नवाए, आपकी जैसी सती न कोई। आपकी जैसी सती न कोई धन्य भाग जो दर्शन पाए, आपकी है तीनों लोक में चर्चा। कह के रहे नारद मुस्काए, अनसुईया नारद से बोली, मुनिवर अपना हाल सुनाए। अनसुईया से बोले नारद, महासती अब आप कहाँ, आप तो सारी बात जानती, आपसे कुछ भी ना छिप पाए, है माँ मुझको विदा कीजिए। नारद बोले शीश झुकाए, अनसुईया से विदा ले नारद। माँ लक्ष्मी के पास में आए, माँ लक्ष्मी से बोले नारद, बात को सुनिए ध्यान लगाए, अनसुईया की कीर्ति पताका, तीनों लोक रहे फहराए, सबसे बड़ी पति की भगतन है। सबसे बड़ी पति की भगतन है अनसुईया, समदू जाना है माँ मैं उन्हें देख के आया। अनसुईया पतिव्रता कहलाए, लक्ष्मी जी नारद से बोली, बात को सुन लो ध्यान लगा, क्या वो मुझसे भी बढ़ के है। करते प्रशंसा थकते ना, नारद बोले हाँ माता श्री, मेरी चूक क्षमा हो जाए, लेकिन मैं हूँ सत्य बोलता। अनसुईया समदू जाना, बीज कलह का बोया नारद, तीर निशाने पे लग जा, इतना कह के विदा लिए हैं। नारद जी कैलाश पे आए, पार्वती से मिले हैं जाके। पार्वती बोली मुस्काए, क्या खबर लाए हो नारद। क्या खबर लाए हो नारद, मुझको भी तुम दो बतलाए। नारद जी माता से बोले, अनसुईया महासती कहा, उसके जैसा दूजा न जग में। माँ मैंने देखा है जाए, सुन के बातें नारद जी की, मन में ईर्षा गई समाए। ईर्षा पैदा करके नारद माँ से विदा मांगे सिर नाय, आ पहुँचे हैं ब्रह्मलोक में।
बोले सरस्वती से सिर नाय, अद्भुत सती धरा पे देखी, जिसका नाम अनसुईया कहा है, परम पतिव्रता वो लगती। जग जिसको पूजे सिर नाय, चित्रकूट में रहती है वो, जिसने गंगा दी है बहाय, महासती जग में कहलाती। महासती जग में कहलाती, उसकी चर्चा रही सुनाए, आप भी उसके जैसी नहीं है। कह के नारद जी मुस्काए, जलन हो गई सरस्वती को। नारद झगड़ा दिए कराए, सफल कामना हुई नारद की। नारद विदा लिए सिर नाय, लक्ष्मी जी हरि पास में आई। बोली है श्री हरि से जाए, सुनी अनसुईया के बारे में। महासती है रही कहा है, उसकी परीक्षा लीजिए प्रभु जी। सुन विष्णु जी रहे मुस्काए, बोले सही सुना है तुमने। अत्रि मुनि की नारी कहा है, परम तपस्वी अत्रि मुनि है। उनके तप की वो शक्ति कहाँ है, पति की तप की शक्ति है पत्नी। पति की तप की शक्ति है पत्नी, उसके बराबर दूजा ना है। महासती है अनसुईया जी, उनकी परीक्षा कौन ले पाए। सती में बहुत ही शक्ति होती, जग उसे पूजे शीश नवाए। सही बात नारद बोले हैं। विष्णु जी बोले मुस्काए, जलती आग में घी डाले हैं। महालक्ष्मी गई क्रोध में आए, बोली सुनिए हे स्वामी जी, यदि परीक्षा ना आप ले पाए, फिर मैं भी ये कैसे मानूं। अनसुईया महासती कहा, दूसरी तरफ माँ पार्वती भी शिव शंभू के पास में आए, बोली परीक्षा लीजिए सती की, जिसका नाम अनसुईया कहा है। नारद बड़ी बड़ाई था करता। नारद बड़ी बड़ाई था करता, उसके बराबर दूजा ना, मैं इस बात को नहीं मानती।
जब तक बात न सिद्ध हो जाए। पार्वती की सुन के बातें, शिव शंभु है रह मुस्काए। शिव जी पार्वती से बोले, बात को सुन लो ध्यान लगाए। परम पतिव्रता नारी है, उसकी परीक्षा लेते ना। मैंने भी की भीषण तपस्या, पति रूप में आपको पाए। मुझसे भी वो कैसे बड़ी है, मुझको नहीं विश्वास हो पाए। बिन प्रमाणिक मैं नहीं मानूं, लीजिए परीक्षा उसकी जाए। तीनों देवियां रुष्ट हो गई, एक साथ गई धरा पे आए, साथ में माया भी आई है। साथ में माया भी आई है, अत्रि मुनि का रूप बना चित्रकूट में जा पहुंची है। सुंदर आश्रम रहा दिखाए, हर्षित हो गई तीनों देवियां। अनसुईया जो गई दिखाए, अत्रि मुनि थे नहीं आश्रम में। अच्छा मौका गई है पाए, अत्रि मुनि का रूप बना के। माया गई आश्रम में समाए, अनसुईया के पास में आई। माया बोली है मुस्काए, आज बहुत सुंदर लगती हो। जो देखे देखत रह जाए, बात सुनी जो अनसुईया तो। मन में शंका गई समाए, अनसुईया माँ मन में सोचे, पतिदेव कैसे घर पे आए, तीर्थाटन पे वो निकले हैं। तीर्थाटन पे वो निकले हैं, मैंने विदा किया हर साल, इतने जल्दी कैसे आए, मेरी तो कुछ समझ ना आए। इतना सोच अनसुईया बोली, बात को सुन लो ध्यान लगाए, मेरे पति का रूप बना के। कौन हो तुम छल करने आए, अभी तेरी पहचान करूंगी। सच्ची बात रही बतलाए, मंत्र पुत्र जला भी छिड़कूंगी। सभी भेद तेरे खुल जाए, गई कमंडल से जल लेने। माया मौका गई है पाए, असफल होके भागी आश्रम से। तीनों देवियों के पास में आए, माया लगी देवियों से कहने, मेरी चूक क्षमा हो जाए, असफल होके मैं लौटी हूँ। असफल होके मैं लौटी हूँ, दूजा नहीं था कोई उपाय। सारे भेद खोलती अनसुईया, मैंने भाग के जान बचा। तीनों देवियां क्रोधित होकर अपने पति के पास में आए, समझा रही अपने पतियों को। शीघ्र परीक्षा लेने जाए, अत्रि मुनि गए तीर्थ यात्रा पर। सुंदर मौका गया है, तीनों देवियां जिद पे अड़ी तो तीनों देव धरा पे आए, ब्रह्मा विष्णु महेश भी आए। अत्रि मुनि का भेष बनाए, अनसुईया के आश्रम पहुंचे। बाहर से ही पुकार लगा, तीन तीन पतियों को देखी। अनसुईया के समझना, तीनों बोले अनसुईया से। तीनों बोले अनसुईया से, बात को सुन लो ध्यान लगाए, अपने पति को तुम पहचानो तभी महासती मानी जाए। अनसुईया तीनों देवों से बोली, आप लोग भोजन पे आए, मैंने आसन लगा दिया है, भोजन भी देती हूँ लाए, आप अतिथि आज है मेरे। रूप देवता का कहलाए, कौन पति है चुन लो पहले, फिर भोजन भी देना कराए, ऐसे भोजन नहीं करेंगे जब तक तुम ना दोगी बताए। अनसुईया बड़ी बड़ी उलझन में, भीषण संकट गया है, गैरों को पति चुनी जो अपनी, धर्म पति व्रत भंग हो जाए यदि नहीं भोजन जो करेंगे। यदि नहीं भोजन जो करेंगे तो भी धर्म न बचने पाए। अतिथि यदि भूखा लौटे तो अतिथि धर्म भी नष्ट हो जाए, नहीं ऐसा नहीं होने दूंगी। अनसुईया रही सोचू पाए, अत्रि मुनि का ध्यान लगाई, लिया कमंडल हाथ उठा, तीनों देव पे जल छिड़की है। तीनों को बच्चा दिया बना, सुंदर बालक देखा अनसुईया। मन ही मन में रही मुस्कान, दूध भात तीनों को खिलाई। पलने पर है दिया सुला, तीनों लोक पे करे जो शासन। मेरे घर में शिशु बना, धन्य भाग हुए आज तो मेरे। अनसुईया रही लोरी सुना, तीनों देव किलकारियां मारे। तीनों देव किलकारियां मारे, देख अनसुईया रही मुस्कान। पालन में तीनों देव झूल रहे, अनसुईया माँ रही झुला। तीनों देव जब घर नहीं लौटे, तीनों देवियां गई घबराए। ब्रह्मा विष्णु महेश न आए, किसी को कुछ भी समझ न आए। ब्रह्मलोक कैलाश था सूना, श्री सागर भी सूना दिखा। तीनों देवियों की बेचैनी देख के रहे नारद मुस्काए। अपने पति को ढूंढ रही है, पति कहीं भी नजर न आए। वीणा बजाते नारद आए, तीनों को देख रहे मुस्काए। शारद लक्ष्मी पार्वती को नारद जी है रहे बताए। अनसुईया के पास में जाओ, अनसुईया के पास में जाओ, दूजा नहीं है कोई उपाय। अनसुईया ही पता बताए, दूजा कोई बता नहीं पाए। महासती माँ अनसुईया से जग में भी कोई छुप नहीं पाए। नारद जी की बातों को सुन के देवियां रही सवारी बुलाए। महालक्ष्मी बैठी है गरुड़ पे, नील गगन में रही उड़ाए। नंदी पे पार्वती बैठी हैं, तेज गति से चलता जाए। शारद महाराज हंस पे बैठी, हंस सवारी को दिए उड़ाए। साथ में नारद जी भी चले हैं, चित्रकूट में गए हैं आए। अनसुईया के द्वार पे आए, देख के अनसुईया मुस्काए। तीनों देवा आपस में खेले, तीनों देव आपस में खेले बाल लीला वर्णी जा, खिलौना देकर माँ अनसुईया तीनों देव को रही खिला। तीनों देवी की बनी है माता, सती खुशी में झूमे गाए। अनसुईया का गीत सुन के तीनों देव रहे मुस्काए। तीनों एक समान थे लगते, जो देखे देखत रह जाए। नारद अनसुईया से बोले, माता सुनिए ध्यान लगा। तीनों देवियां दर पे आई, इनके पति का पता बताए। नारद जी की बात को सुन के माँ अनसुईया रही मुस्काए। इतने में तीनों देवियां आई, देख के अनसुईया हर्षाए। अत्रि मुनि भी यात्रा से लौटे। अत्रि मुनि भी यात्रा से लौटे, अपने आश्रम गए हैं। तीनों देवियों को देखे हैं, शरण में उनके शीश झुकाए। अनसुईया भी देवियों का सुंदर आसन दी है लगाए। पांव धोई है पति देव के, उनको भी है दिया बैठाए। नारद जी भी पास में बैठे, अनसुईया रही भोजन कराए। देवी पति और नारद जी को अनसुईया सारी बात बताए। अनसुईया की बातें सुन के सारे लोग रहे मुस्काए। इतने में तीनों बालक आए, बोले दो माता मुझे खिलाए, बड़ी जोर की भूख लगी है। तीनों देव बोले मुस्काए, तीनों देव को भोजन कराई। तीनों देव को भोजन कराई, भोजन करके रहे मुस्काए। नारद अनसुईया से बोले, माता सुन लो ध्यान लगा, देवियां पतियों को ढूंढ रही है। इनके पति को दो लौटाए, आपके बच्चे इनके पति हैं, इसमें कोई शंका ना। अनसुईया देवियों से बोली, बात को सुनिए ध्यान लगाए, अगर आपके पति हैं तीनों, खुश होकर आप इन्हें ले जाए। एक समान तीनों का मुख था, जिसके कोई पहचान न पाए। भ्रमित हो गई तीनों देवियां, किसको गोद में कौन उठाए। नारद जी देवियों से बोले, अपने पति का पता लगाए, शर्त यही है अपने पति को, शर्त यही है अपने पति को अपनी गोद में आप उठाए। सरस्वती शिव जी को उठाई, लक्ष्मी ने ब्रह्मा को लिया उठाए, पार्वती विष्णु को उठाई। पति नहीं पहचान में आए, शर्मिंदा हुई तीनों देवियां। अपने मुख को रही छुपाए, क्षमा मांगी मां अनसुईया से। सारी बात रही बतलाए, हमने ही इन तीनों को भेजा। तब ये परीक्षा लेने आए, बच्चा बनाई मेरे पति को। कैसे हम संग में रह पाए, यथाशीघ्र इन्हें बड़ा कीजिए। देवियां बोली शीश झुकाए, चूक हमारी क्षमा कीजिए। सुन के अनसुईया रही मुस्काए, बच्चों पे जल को छिड़की है। बच्चों पे जल को छिड़की है, गए हैं अपने रूप में आए, अपने अपने पति को पाकर। तीनों देवियां गई हर सा, तीनों देव प्रसन्न हुए हैं। बोले अनसुईया से जा, जो चाहे वर मांग लो मुझसे। अनसुईया बोली हर सा, मेरे को किस जन्म लीजिए। दूजी कोई इच्छा ना है, अनसुईया को वर दे कर वो। तीनों देव निज धाम को आए, महासती बन गई अनसुईया। अत्रि मुनि भी रहे हर सा, सत्य सवित वरदान हो गया। चंद्र के रूप में ब्रह्मा आए, विष्णु दत्तात्रेय बने हैं। गोद में अनसुईया के आए, दुर्वासा बने भोले शंकर। दुर्वासा बने भोले शंकर, अनसुईया माँ रही खिलाए, तीनों को पलने में झुलाए। तीनों देव रहे हर साय, महासती माँ सबसे बड़ी है। जिससे देव भी पार न पाए, पतिव्रता नारी की शक्ति। किसी के कहे नहीं कहा, संजय तिवारी लिखे कथा को। स्मिता ने दी है सुना, कैलाश जी ने रिकॉर्ड किया है।